Rose Tree दो चाय और
दोस्तों, इन बच्चों का चेहरा जो है, उस पर अलग ही एक्सप्रेशन है। आखिर इनके हाव भाव ऐसे क्यों हैं? दरअसल कुछ देर पहले इन्होंने कुछ खाया है, जिसके कारण से इनका चेहरा ऐसा बना हुआ है उसके स्वाद से। क्या आप इनके चेहरों को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन्होंने क्या खाया होगा, जिसके कारण इनका जो हाव भाव है वो ऐसा है? चलिए एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं जो लड़की है, इसका चेहरा भला ऐसा क्यों है? क्या खाया होगा इसने? दोस्तों, ऐसा क्या खाकर हमें इतना पसीना आ जाता है? और जैसे इसने जीभ बाहर निकाल रखी है, ऐसा लगता है मानो इसने कुछ तीखा खाया हो, शायद मिर्ची खाई हो, यानी कि चिली। जी हाँ, इसने खाई थी मिर्ची। और मिर्ची का स्वाद कैसा होता है? तीखा, यानी कि स्पाइसी। तो मिर्ची तो तीखी होती है, स्पाइसी होती है। क्या आपका हाल भी ऐसा होता है मिर्ची खाने पर? अब यह देखिए, इस लड़के का चेहरा आखिर ऐसा क्यों है? क्यों इसके फेस पर यह एक्सप्रेशन है? क्या खाया होगा इसने? एक आंख बंद है और आईब्रोज ऐसे जैसे कि कुछ खट्टा खाया हो शायद इसने। इसने खाया था नींबू, यानी कि लेमन। और नींबू का स्वाद कैसा होता है? खट्टा, यानी कि सॉर। तो नींबू का स्वाद होता है खट्टा और मिर्ची का स्वाद होता है तीखा। यह स्वाद तो हमने आसानी से बता दिए। अब जरा यहाँ पर मौजूद कुछ तस्वीरों को देखते हैं और पहचानने की कोशिश करते हैं कि इनका स्वाद कैसा होता है। अगर आपने इनमें से कुछ ना खाया हो तो लेकर आइए अभी और चख कर देखिए कि इनका स्वाद आखिर कैसा होता है। अगर कोई आपसे पूछे इन चीज़ों का स्वाद कैसा होता है तो आप क्या बताएंगे? सबसे पहले यह है एक टमाटर, यानी कि टमाटो। और टमाटर का स्वाद कैसा होता है? हम्म, मुझे तो टमाटर का स्वाद लगता है खट्टा, यानी कि सॉर। सब्जी में डालने पर इसका स्वाद बदल जाता है, लेकिन जब हम कच्चा टमाटर खाते हैं तो ये कुछ खट्टा ही होता है। अब यह क्या है? प्याज, यानी कि अनियन। और अनियन जब हम कच्चा खाते हैं तो उसका स्वाद होता है कड़वा, यानी कि बिटर। और इसे काटने पर आंखों से आंसू भी आ जाते हैं। अब यह क्या है? लौंग, यानी कि क्लोव। और लौंग का स्वाद कैसा होता है? अगर आपने कभी लौंग को चखा हो तो कड़वी तो होती है, पर इसका एक लंबे समय तक स्वाद हमारे मुंह में रहता है, तो इसका स्वाद काफी तेज होता है। तो लौंग का स्वाद होता है कड़वा और तेज, बिटर एंड स्ट्रॉन्ग। यह है सौंफ, यानी कि फेनल, फेनल सीड्स जिन्हें हम बोलते हैं, बीज होते हैं ये। और सौंफ का स्वाद कैसा होता है? जब खाने के बाद हमें कई बार रेस्टोरेंट्स में, ढाबों पर सौंफ मिलती है मिश्री के साथ। और सौंफ का स्वाद कैसा होता है?
हल्का हल्का मीठा सा स्वाद होता है, जिसका स्वाद काफ़ी देर तक रहता है, लौंग की तरह, लेकिन यह होती है हल्की मीठी। तो इसका स्वाद होता है मीठा और तेज, यानी स्वीट एंड स्ट्रॉन्ग। तो दोस्तों, हमने क्या जाना? हमने जाना कैसा स्वाद, व्हाट्स द taste. हमने यहाँ मौजूद चीज़ों का स्वाद पहचानने की, स्वाद जानने की कोशिश की। आप भी याद कीजिए कि आखिरी टाइम आपने क्या खाने की चीज़ खाई थी और आखिर अगर कोई आपसे पूछे कि उसका स्वाद कैसा था तो आप क्या जवाब देंगे?